हे गाइस, आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही बड़े व्यक्ति के बारे में जिनका नाम है राकेश झुनझुनवाला। देखिए, राकेश झुनझुनवाला ज़्यादातर एक पेनी शेयर से खरीदने के लिए काम करते हैं, मतलब ज़्यादा छोटे वाले स्टॉक। अब पता नहीं ऐसा क्यों करते हैं, अब इनके ऊपर डिपेंड है कि ऐसा क्यों करते हैं। लेकिन आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि इनके पोर्टफोलियो में सबसे छोटा स्टॉक कौन सा है, सबसे छोटा। अब हो सकता है वो बड़ा रिटर्न दे या ना दे, वो तो बात की बात है, लेकिन फिर भी बड़ा क्वांटिटी तो राकेश झुनझुनवाला ने खरीदा है। तो हम छोटे स्टॉक के बारे में डिस्कस करेंगे जिसका प्राइस देखिए, इनके पास थाउजेंड रुपीज़ का भी शेयर है, थाउजेंड रुपीज़ का भी शेयर है, टू थाउजेंड का भी शेयर है, लेकिन हम उतने बड़े वाला डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि जितने भी लोग यहाँ पर वीडियो देख रहे हैं उनको चाहिए छोटे वाला स्टॉक। अगर मैं कुछ बताऊंगा तो हो सकता है वो गलत हो जाए, कुछ भी हो सकता है, लेकिन बड़े लोग हैं तो उन्होंने कुछ सोच समझ के खरीदा होगा, तो उसके बारे में हम क्या करेंगे, नॉलेज लेंगे, ठीक है, नॉलेज ले लेंगे लेंगे। तो कॉमेंट करने से पहले कुछ सोच लीजिएगा कि ये नॉलेजेबल वीडियो बनने वाली है। अगर आपको पसंद आया वो स्टॉक तो आगे डिसीजन आप ले सकते हो। तो ये रहा राकेश झुनझुनवाला का पोर्टफोलियो, ठीक है, ये देखिए राकेश झुनझुनवाला का पोर्टफोलियो। तो सबसे पहले तो मैं आपको पोर्टफोलियो दिखाऊंगा और जो छोटे वाले स्टॉक है, सबसे छोटे वाले, देखिए अभी उन्होंने एक स्टॉ-, एक स्टॉक में अपनी हिस्सेदारी भी बढ़ाई है, हिस्सेदारी बढ़ाई है। अब देखिए कोई इंसान अपनी हिस्सेदारी क्यों बढ़ाता, क्योंकि उनको अच्छा लगता। अब देखिए बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं जो बेचने की कोशिश करते हैं, वो बेचने की कोशिश करते हैं, तो शायद उन्होंने टाइटन को थोड़ा बहुत बेचा है, टाइटन को। अब देखिए उनकी मर्जी है, लेकिन फिर भी हम छोटे वाले स्टॉक के ऊपर डि-, अ, डिस्कस कर रहे हैं। तो ये जो लाइन है, ये रो में आपको स्टॉक का नाम दिखेंगे आप, ये रो में, और ये देखिए करेंट प्राइस दिखेगा, तो करेंट प्राइस से हम पता लगा लेंगे कि छोटे वाला स्टॉक कौन से कौन से है। तो चलिए हम यहाँ पर करेंट प्राइस देखना स्टार्ट करते हैं। और देखिए यहाँ पर जो भी स्टॉक है अगर आपके पास है तो अच्छे है, आप उसको होल्ड कर सकते हो। तो नीचे में अगर देखें तो ये देखिए ये लगभग सिक्स रुपीज़ का स्टॉक है, सिक्स रुपीज़ का स्टॉक है। और नीचे देखते हैं तो thirty rupees, twenty eight rupees, forty five rupees, one hundred fifty six rupees. तो नहीं, ज़्यादा जो सबसे छोटा वाला स्टॉक है वो है सिक्स रुपीज़ का। वो कौन सा स्टॉक है, वो है डी बी रियलिटी लिमिटेड। अब इनके पास देखिए बड़ा क्वांटिटी तो है, लाखों में खरीदते हैं भाई, अब बड़े लोग हैं तो लाखों में खरीदते हैं, दो चार करोड़ तो इन्होंने लगाया भी होगा, लगभग थ्री पॉइंट थ्री करोड़ इन्होंने लगाया। अगर मल्टी बगैर बन जाता है तो भाई समझ रहे हो ना, ऑलरेडी इन्होंने करोड़ों लगा रखा। अगर कल को बीस तीस गुना मतलब चार सौ पाँच सौ या जो भी हज़ार दो हज़ार गुना रिटर्न देता है तब तो इनका किस्मत बदल ही जाएगा। तो ये रहा आपके सामने, देखिए मैं डायरेक्ट आपको स्टॉक का नाम बता दे रहा हूँ, लेकिन इसके बारे में कुछ नॉलेज लेना भी जरूरी है। अब ये स्टॉक देखिए लगभग सिक्स रुपीज़ के आसपास ट्रेड कर रहा है, लगभग वन परसेंट ये ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था। अब देखिए पेनी शेयर्स का मतलब क्या होता है, इसमें ना टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, पैसा कम लगता है, मैं मानता हूँ। देखिए अब बहुत छोटे निवेशक क्या करेंगे, फाइव थाउजेंड टेन थाउजेंड डाल के छोड़ देंगे, भाई कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन अब ये हो सकता है ये टेन थाउजेंड कल को वन लाख रुपीज़ आपको दे दे या टू लाख रुपीज़ भी आपको दे दे, लेकिन इसके लिए आपको क्या कुछ तो देना पड़ेगा ना। देखिए दुनिया में अगर आपको कुछ मिलता है तो जो आप डिज़र्व करते हो वही आपको मिलता है, इतना याद रखिएगा, जो आप डिज़र्व करते हो वही आपको मिलता है। अगर आप डिज़र्व नहीं करते हो ना, तो मैं बोल रहा हूँ ना, आप हीरे खरीदने की मतलब हीरे की खान में भी अगर आप पैसा लगा लोगे ना तो आपको नुकसान ही होगा, इतना याद रखिएगा। आप कुछ भी खरीद लो, हमारी गवर्नमेंट खरीद लो, पूरी पृथ्वी खरीद लो, लेकिन आप डिज़र्व नहीं करते हो ना तो केवल आपको नुकसान ही होगा, इतना याद रखिएगा। क्योंकि अगर बाल्टी है, एक बाल्टी में अगर होल है, कितना भी पानी भरो तो गिरता जाएगा, गिरता जाएगा, बाहर ही गिर जाएगा। आप कितना भी पानी डाल दो, जितना भी डालना है तो गिर जाएगा। तो इसको बोलते हैं व्हाट यू डिज़र्व.
वही आपको मिलेगा। तो लगभग एक दिन के अंदर थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी देखने को मिली है, फाइव डेज़ में नुकसान देखने को मिला है, सिक्स डेज़ में भी नुकसान देखने को मिला है। सिक्स मंथ में अगर हम देखें तो स्टॉक ने थोड़ा बहुत प्रॉफिट देने की कोशिश की है। थ्री आसपास था, थ्री रुपीज़ के आसपास था ये स्टॉक। लोअर सर्किट की बात की जा रही है, थ्री रुपीज़ का स्टॉक। अब थ्री रुपीज़ का stock eight point nine five का हाईएस्ट मारा, एट पॉइंट नाइन फाइव का इसने जो है हाईएस्ट मारा, मतलब दो तीन गुना आपका पैसा कर दिया था आराम से। लेकिन होता क्या है, पेनी शेयर्स का यही खेल है, वो आपको थोड़ा बहुत मतलब पैनिकनेस क्रिएट करेगा, आपको पैनिकनेस क्रिएट करेगा ताकि आप माल को बेच के निकले ज़्यादातर। इससे क्या होता है कि लोग डर जाते हैं और बेच के निकल जाते हैं। देखिए इसका करना चाहता नेगेटिवनेस है वो भी मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा, क्योंकि सच्चाई आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी देखते हैं भाई। तो प्रमोटर्स की ये रही हिस्सेदारी आपके पास। तो हम देखेंगे 2019 से 2019 मार्च से जो प्रमोटर्स है अपनी हिस्सेदारी को थोड़ा थोड़ा बढ़ाने में लगे हुए हैं, थोड़ा थोड़ा बढ़ा रहे हैं लेकिन बढ़ा रहे हैं। 62.32 था, 62.37 हो गया, 62.81 हो गया, 62.91 हो गया, मतलब धीरे धीरे ये बढ़ रहा, बहुत धीरे धीरे। अब अगर प्रमोटर्स की यहाँ पर देखोगे तो प्लेज भी है, लगभग 70% के आसपास प्लेज ही रखा गया। यहाँ पर देख लेते हैं, पहले प्लेज कितना था 70.96, यहाँ पर कितना है 70.84, मतलब थोड़ा सा थोड़ा सा फर्क आया, नहीं तो हम बोलेंगे कि भाई दोनों इक्वल है चलेगा, उसमें दिक्कत की कोई बात नहीं है प्लेज में। तो प्लेज भी रखा गया है, प्रमोटर्स भी अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं धीरे धीरे। और बड़ी बात तो ये है कि चलिए अगर प्रमोटर्स अगर गलत है तो यहाँ पर देख सकते हैं फॉरेन इंस्टीट्यूशन हो गया, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन वाले भी यहाँ पर अपनी हिस्सेदारी बढ़ा के रखे हैं। देखिए लगभग 8.68%, 4.38% के आसपास, मतलब सोच लीजिए अगर इन्होंने इन्होंने भी अगर अगर अपनी हिस्सेदारी यहाँ पर रखी है या बढ़, या बढ़ाई है, पहले देखिए अपनी हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ाई गई है, ये जो है डोमेस्टिक वाले यहाँ पर पहले 8.6 था और यहाँ पर 8.68 था, पहले कितने यहाँ पर कितने था, अगर आप देखो डोमेस्टिक में कितना था 6.52 था, अभी कितना कर दिया गया 4.38 है। अब देखिए इनको भी लगता है कि अगर छोटा पैसा लगा दिया जाए, अगर ये बड़ा बन जाएगा तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। वैसे भी पेनी शेयर्स में बहुत ज़्यादा खामियां होती है, प्रॉब्लम होती है, बहुत सारे समस्याएं भी आती है, लेकिन सबको पार करके आगे जाने वाले को ही बोलते हैं पेनी स्टॉक्स। आपको क्या लगता है कि कोई दस रुपये का स्टॉक है उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है और वो धीरे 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 आपको मिल जाएगा? नहीं मिलेगा। जैसे कि आप देख लीजिए अडानी ग्रीन की बात करते हैं, लगभग फोर्टी रुपीज़ का स्टॉक था, आज के रेट में सेवन हंड्रेड पे मिला था। पहले जब ये मान लीजिए जब ये फोर्टी रुपीज़ से चलना स्टार्ट किया, किसी को भी नहीं मिलता था ये स्टॉक, किसी को भी नहीं मिलता था। Daily upper circuit, daily upper circuit होता था। सोचिए डेली अपर सर्किट, तो अच्छे वाले स्टॉक कभी भी नहीं मिलते हैं इंसान को। अभी हम देखते हैं कंपनी क्या काम करती है, बिजनेस क्या है इसका। तो कंस्ट्रक्शन ऑफ बिल्डिंग्स, और कंपनी का नाम ये रहा आपके सामने। अब देखिए तो रियल स्टेट में है, तो कोविड नाइन्टीन की वजह से रियल स्टेट और भी मतलब ये हो चुका, परेशानी में आ चुका, लेकिन धीरे धीरे अब गवर्नमेंट ने भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है रियल स्टेट को और रियल स्टेट को आगे बढ़ाने के लिए, क्योंकि जितने भी रियल स्टेट बिजनेस हैं वो अभी तक निकल नहीं पाए हैं। रियल स्टेट हो या मल्टीप्लेक्स हो, बहुत सारे ऐसे बिजनेस हैं जो अभी तक बाहर नहीं निकल पाए, लेकिन रियल स्टेट को बूस्ट बूस्ट करने के लिए थोड़ा बहुत उनको हेल्प किया जा रहा है। अब हो सकता है इसी उम्मीद में ये जो सिक्स रुपीज़ का स्टॉक है, या ट्वेल्व हो जाए या टेन रुपीज़ हो जाए, तो वहाँ पर थोड़ा बहुत पैसा बनने की उम्मीद लगती है। अब देखिए इसका खरीदने के पीछे एक जो बड़ा रीज़न है इसको खरीदने के पीछे, क्योंकि ये अपने रियल वैल्यू से काफ़ी नीचे दौड़ रहा। इसका बुक वैल्यू जो है वो 93 के आसपास है, लेकिन शेयर का प्राइस लगभग सिक्स रुपीज़ के आसपास है। अब बुक वैल्यू का मतलब क्या होता है, कंपनी के पास कितने ज़्यादा असेट हैं। अगर कंपनी के पास ज़्यादा ज़्यादा असेट है तो कंपनी क्या होता है, थोड़ा सेफ होता है, थोड़ा सेफ होता है और इन्वेस्टमेंट करने के लायक होता है। तो कंपनी का वैल्यू जितना है उससे कई गुना नीचे ये दौड़ रहा है। इस वजह से लोगों ने यहाँ पर पैसा लगा रखा है, डोमेस्टिक वाले हो, फॉरेन वाले हो या राकेश झुनझुनवाला हो यहाँ पर। अब इसका जो फेस वैल्यू देखेगा तो दस रुपये के आसपास है। अब ये क्या है कि बड़े बड़े कंपनियों के साथ काम करता है। अगर अभी देखोगे तो ये देखिए D L F, Godrej property देख लीजिए, एक बहुत अच्छी और बहुत अच्छी ग्रुप है। ग्रुप का मतलब इसके सारे और भी <laughs> बहुत सारे कंपनियां हैं, गोदरेज प्रॉपर्टी है, गोदरेज इंडस्ट्री है, बहुत सारे हैं। और उसके बाद देख लीजिए ओबे रियलिटी है, प्रेस्टीज स्टेट है, तो एन बी सी सी है। लास्ट में जो एट्थ नंबर में है वो है डी बी रियलिटी। इस वजह से लोग इसमें पैसा लगाने के लिए उत्सुक हैं क्योंकि ये अपने रियल वैल्यू से भी नीचे दौड़ रहा, हो सकता है कि एक मौका मिल जाए और स्टॉक चल जाए। ये एक उम्मीद है, एक्सपेक्टेशन है, पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन है। बाकी आप भी देख सकते हो ये स्टॉक के बारे में क्या सही और क्या गलत है। स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपको फ्री में दिया जा रहा सही है, डीमेट अकाउंट फ्री में मिल जाएगा और नॉलेज भी धीरे धीरे मिलना स्टार्ट हो जाएगा। वैसे भी देखिए अगर एंजल जीरोधा जैसे जो प्लेटफॉर्म है, ये अच्छे वाले प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। यहाँ पर एक ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है भाई क्या खरीदना है, नहीं खरीदना है, क्या बेचना है, नहीं बेचना है, intraday future option, short term, long term, ये सब कुछ आपको बताया जाता है। तो डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, ये ग्रुप में एंजल वाले आपको ऐड करेंगे तो आपको एंजल को इन्फॉर्म करना पड़ेगा, मुझे नहीं। निफ्टी बैंक निफ्टी या यहाँ पर हर एक चीज़ के बारे में आपको नॉलेज वगैरह दे दिया जाता है। केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे लिया जाता है, वो भी इंट्रा डे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं।